प्रथम पूज्य गजानन जहां विघ्न हरता है, वहीं रिद्धि सिद्धि से विवेक और समृद्धि के दाता भी हैं। इनके आशीर्वाद से शुभ और लाभ घर में सुख सौभाग्य लाते हैं और समृद्धि को स्थायी व सुरक्षित बनाते हैं। अगर आप संतान प्राप्ति, संतान संबंधी समस्याएं, अपयश और बदनामी के योग, कार्यों में अपूर्णता, कर्ज व धन संबंधी समस्याएं, शनि सहित सभी ग्रह दोषों से परेशान हैं तो, तो 31 अगस्त 2022 इस गणेश चतुर्थी पर बप्पा करेंगे आपके दुख दूर, खुशियां गूंजेगी आपके द्वार। संपन्न करें अष्ट सिद्धि गणपति साधना। करिए साधना और मनाइए हमारे साथ श्री गणेश महोत्सव। इस साधना सामग्री में आप पाएंगे अष्ट सिद्धिदायक गणेश प्रतिमा, अष्टदायक सुपारी, भोजपत्र, अनार की कलम, हकीक पत्थर, माला। इस पूजन साधना से आपके घर का सुख सौभाग्य बढ़ता ही चला जाएगा और सभी रुकावटें होंगी दूर। तो देर किस बात की, आज ही कॉल करें और अपना पैकेट ऑर्डर करें। Zero two nine one two seven nine nine zero double zero, two four three two six two five, two six four double six two five, nine three one four seven two eight one six five, nine eight two nine zero two double six two five, nine three one four seven four nine two double two. Ganpati Bappa Morya.
एक सात साल का लड़का अपनी चार साल की छोटी बहन के साथ समुद्र किनारे से बाजार होते हुए घर जा रहा था। जाते जाते उसकी बहन एक खिलौने की दुकान पर आकर रुक गई और उससे अपने भाई से जिद की कि भाई मुझे वो वाली गुड़िया दिला दो ना। बच्चा काउंटर पर जाकर बोलता है दुकानदार से कि अंकल इस गुड़िया की कीमत कितनी है? दुकानदार ने बड़े प्यार से बच्चे से पूछा, बताओ बेटे तुम क्या दे सकते हो? बच्चा अपनी जेब में से वो सारी सीपें बाहर निकाल कर रखता है जो उसे थोड़ी देर पहले बहन के साथ समुद्र किनारे से चुन चुन कर इकट्ठे की थी। दुकानदार वो सब देखकर गिनना शुरू करता है जैसे वो कोई रुपए पैसे गिन रहा हो। तभी बच्चे ने कहा, अंकल कहीं सीप कुछ कम तो नहीं है? दुकानदार बोला, नहीं नहीं, ये तो इस कीमत से भी ज्यादा है। यह कहकर उसने चार सीप रख ली और बाकी बच्चे को वापस लौटा दी। दोनों खुशी खुशी गुड़िया के साथ, यानी भाई बहन और खरीदी हुई गुड़िया के साथ वो घर आ गए।
यह सब उस दुकानदार का, यह सब कुछ जो भी नजारा था वो उसके कर्मचारी भी देख रहे थे। बच्चों के जाने के बाद आश्चर्य से उसने मालिक से पूछा, मालिक, इतनी महँगी गुड़िया आपने ये सीप और वो भी चार के बदले में क्यों दे दी? दुकानदार बोला, हमारे लिए ये केवल सीप है, पर उस सात साल के बच्चे के लिए यह बहुत मूल्यवान चीज है और अब इस उम्र में वो नहीं जानता है अभी तक की उम्र में कि रुपया पैसा क्या होता है। पर जब ये बच्चा बड़ा होगा तब उसे याद आएगा कि उसने सीपों के बदले अपनी बहन की मनचाही गुड़िया उसे खरीद कर दी थी और तब उसे मेरी याद आएगी और फिर वो सोचेगा कि इस दुनिया में अच्छे लोग भी हैं। यही बात उसके अंदर सकारात्मक दृष्टिकोण बढ़ाने में मदद करेगी और वो भी एक अच्छा इंसान बनने के लिए प्रेरित होगा। प्रिय साथियों, क्या सीख मिलती है? रुपया पैसा जिंदगी में सब कुछ नहीं होता है, इंसानियत बहुत बड़ी चीज है। क्या आप आज ये संकल्प ले सकते हैं कि आज हम किसी को खुशी देंगे? प्यार के आगे पैसे की कोई कीमत नहीं होती है। किसी को अपना बनाने के लिए अपनी कोई चीज क्या आप दे सकते हैं? करके देखिए, जो आनंद मिलेगा वो बाकी सारे आनंद से कहीं ऊपर होगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 11 अगस्त गुरुवार रक्षाबंधन का राशिफल। रक्षाबंधन पर आज हम राशि के अनुसार विशेष उपाय भी बताएँगे। बड़ा कंफ्यूजिंग है कि 11 तारीख को रक्षाबंधन है या 12 तारीख को। 11 को ही है और इसके लिए हमने विशेष एपिसोड दिया है जिसका लिंक भी हम आपके लिए शेयर कर रहे हैं। तो जो लोग 12 तारीख को मना रहे हैं वो गलती कर रहे हैं। खैर, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं 18 और 26 अगस्त को मुंबई में हूँ, 19 अगस्त नागपुर, 20 अगस्त को पुणे, 21 अगस्त को नासिक, 27 अगस्त को दिल्ली, 28 अगस्त को कोलकाता, 29 अगस्त को मैं रहूँगा रांची में और 20 से 27 सितंबर तक लंदन, लेस्टर, बर्मिंघम रहूँगा, यानी यूके की यात्रा पे। और सितंबर फर्स्ट वीक में मैं हैदराबाद, बेंगलुरु और चेन्नई की यात्रा पर रहूँगा। आप चाहें तो यहां पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। अदरवाइज रोजाना ही मैं टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी लोगों से मिलता हूं और बात करता हूं। प्रिय साथियों, आज राशिफल में सबसे पहले गुरु मंत्र में बात करेंगे। रक्षाबंधन पर फिटकरी से करें बहन भाई की रक्षा के लिए विशेष उपाय। छह राशि बाद वास्तु सेगमेंट में बात करेंगे। आपके घर का डस्टबिन भी कुछ कहता है। कार्यक्रम के अंत में आज का एस्ट्रो ज्ञान, लेकिन शुरुआत आज के गुरु मंत्र से। इस रक्षाबंधन पर फिटकरी से बहनें अपने भाई की रक्षा कैसे करें? कई बार हम ये जरूर सोचते हैं कि मेरे भाई को किसी की नजर लग गई है या वो नेगेटिविटी का शिकार हो चुका है, वो किसी बुरी लत में पड़ गया है, और इसे दूर करने के लिए आप एक फिटकरी ले लीजिए और भाई के ऊपर से इस प्रकार सात बार उबार कर उसे किसी सुनसान जगह पर रख दीजिए।
संभव ना हो तो पीपल के पेड़ के पास अगर कोई तालाब, नदी, सरोवर कुछ भी है तो उसमें डाल दें, वो भी नहीं है तो पीपल के पेड़ के पास उसे रख आए। ऐसा करने से आपके भाई के ऊपर जितनी नेगेटिविटी होगी, जो नजर होगी, वो सब दोष, सारे दोष दूर हो जाएंगे। प्रिय साथियों, अब मैं चंद सेकंड आप लोगों के लूंगा आज की Kundali और आज के पंचांग में। देखिए, आज सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट तक चतुर्दशी तिथि और फिर पूर्णिमा रहेगी। आज सुबह छह बजकर बावन मिनट तक उत्तरा, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा और बाद में श्रवण नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले कल की तरह वाशी, आनंद आदि अनफा योग का साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन आज एक नया आयुष्मान योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग, मेष, कर, तुला और मकर है तो शश योग और रोचक योग का लाभ मिलेगा। आज भी राहु मंगल का अंगारक दोष रहेगा और शनि चंद्रमा का विष दोष भी रहेगा, क्योंकि चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे। आज के दिन अगर आप किसी शुभ कार्य के लिए, किसी मांगलिक कार्य के लिए कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है, कोई मीटिंग और कोई फैसला लेना है, उसके लिए शुभ समय चाहते हैं तो वो दो बार मिलेंगे। सुबह साढ़े सात से आठ बजे तक, माफ करिएगा, सुबह सात से आठ बजे तक शुभ का चौगड़िया है और शाम को पांच से छह बजे तक भी शुभ का चौगड़िया है। वहीं दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक राहु काल है और सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से रात को आठ बजकर बावन मिनट तक स्वर्गलोक की भद्रा रहेगी। आमतौर पर भद्रा खराब मानी जाती है, लेकिन पूर्णिमा के दिन और वो भी रक्षाबंधन पर भद्रा का दुष्प्रभाव नहीं रहता है। अब प्रिय साथियों, आप लोग रक्षाबंधन का भी शुभ मुहूर्त में बता रहा हूं, उसे नोट कर लीजिए। ये चार पांच मुहूर्त है, इसमें से जो आपको सूट करता है उसमें आप राखी बांध सकते हैं। पहला, सुबह छह बजकर बारह मिनट से सात बजकर पचास मिनट तक चंचल वेला है। जिन लोगों को सुबह सुबह जॉब पे जाना वो इस समय कर सकते हैं। सुबह सात बजे से आठ बजे के बीच में और शाम को पांच से छह बजे के बीच में शुभ का चौगड़े, ये भी आप कर सकते हैं। और सर्वश्रेष्ठ जो मुहूर्त है वो है अभिजीत मुहूर्त, दोपहर को सवा बारह से डेढ़ बजे तक। और रात को भी आप कर सकते हैं ये काम आठ बजकर बावन मिनट से नौ बजकर उनसाठ यानी नाइन फिफ्टी नाइन तक चंचल वेला है। इस समय विशेष में भी आप रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं। आपको और आपके परिवार को, सभी माताओं और बहनों को रक्षाबंधन की बहुत सारी शुभकामनाएं। आइए राशिफल की शुरुआत हमेशा की तरह मेष राशि से करते हैं। आपकी जॉब क्या है, आपका क्या काम है, उसमें आप बेहतरी कैसे लेकर आए, परफेक्शन कैसे लेकर आए, उस पर ध्यान देना होगा। यदि नौकरी की तलाश में है तो अपने प्रयास जारी रखें और आप सफल जरूर होंगे। एक नदी अपनी ताकत से नहीं बल्कि अपने सतत लगातार प्रयास के कारण चट्टान को काटकर अपना रास्ता बना लेती है। बिजनेस में ग्रह स्थिति सुखद बनी हुई है, जिससे दिन आपके लिए अन्य दिनों के मुकाबले बेहतर रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए, नई डील, कोई नया ऑर्डर, नया कुछ अप्लाई करने के लिए अगर आप प्रयासरत हैं तो सुबह सात से आठ और शाम को पांच से छह के बीच में करिए।
कहीं से रुका हुआ पैसा आने की संभावना है, लेकिन खर्च बहुत अधिक होगा। परिवार की सुख शांति के लिए आज सभी सदस्य एक साथ बैठकर जो है भोजन और मनोरंजन का आनंद लेंगे। उन मुद्दों पर बिल्कुल भी बातचीत न करें जिस पर पहले भी झगड़े फसाद हो चुके हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपका व्यक्तित्व अगर अनुशासन के साथ आगे बढ़ रहा है तो आज आपका दिन है। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान श्री गणेश जी की पूजा अर्चना करने के बाद उन्हें दूर्वा अर्पित करें। साथ में राखी भी रखिए। भाई को मालपुए खिलाएँ और लाल डोरे से निर्मित राखी बांधिए। भाई मंगल से संबंधित यानी लाल वस्तुओं का आज दान करें बहन के नाम से। वृषभ राशि, आज आपका ज्ञान, विवेक, एंथुजियाज्म, आईक्यू, ईक्यू लेवल कुछ इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज के साथ आगे बढ़ेगा। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ पारिवारिक सुख शांति के लिए आज माहौल अच्छा है। नजदीकी सगे संबंधी और मित्रों के साथ गेट टुगेदर मनोरंजन पूर्व मनोरंजक देगा और आपको एंटरटेन करेगा। कोऑर्डिनेशन अच्छा रखिए, खुशहाल दिन व्यतीत होने वाला है। अपना परिवार और अपने परिवार के सदस्यों की कंपनी का आनंद आप भोजन और अच्छे म्यूजिक के साथ लेने वाले हैं। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ रिश्ता और गहरा होगा। पार्टनरशिप अगर कोई बिजनेस कर रहे हैं तो आज प्लानिंग शानदार बन सकती है, जो भविष्य में आपके लिए बेहतर रहेगी। वाशी, अनफा और आयुष्मान योग के बनने से कोई बड़ा सौदा हो सकता है, नौकरी में कुछ अच्छा हो सकता है, कोई टारगेट पूरा करने में आपकी मदद कर सकते हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज अपनों के साथ बैठिए, दोस्तों के साथ बैठिए और कुछ हो सके तो आप ग्रुप डिस्कशन करके अपनी समस्या का समाधान खोजिए। आज सेहत आपकी नासाज होने वाली, सर्दी जुकाम, इम्यूनिटी कमजोर होने वाली है, ध्यान रखिए। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर जल अर्पित करें और उसके बाद राखी भी वहाँ पर अर्पित करें। भाई को दूध से निर्मित मिठाई खिलाएँ और सफेद रेशमी डोरी बांधिए। भाई शुक्र से संबंधित सफेद क्रीम और चमकीले रंग की वस्तुएँ बहन के नाम से दान करें। मिथुन राशि, आज यात्रा में थोड़ी समस्या आ सकती है। यात्रा न करें तो अच्छा है, छोटी कर दीजिए, किसी और को भेज दीजिए, वर्चुअल यात्रा कर लीजिए। बिजनेस से मुश्किल समय में किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए उपयोगी साबित होगी। किसी घनिष्ठ व्यक्ति से संबंधित कोई अनहोनी हो सकती है, कोई आपको धोखा दे सकता है, आपको किसी ट्रैप पे फंसा सकता है, अलर्ट रहिए। विष दोष और अंगारक दोष के बनने से आपको इरिटेशन रहेगा, गुस्सा, खर्चे बढ़ना, कर्जा होना या फिर रुका हुआ पैसा न मिलना आपको इरिटेट करेगा। वर्क प्लेस पर ध्यान रखें, बिना अनुभव में कोई काम नहीं करें। नौकरी करने वाले लोगों को आज अपने ही काम पर ध्यान रखना चाहिए और हो सके तो जितना आज आप लोग शांत रहेंगे उतना ही अच्छा रहेगा।
दोस्तों से मदद मिल सकती है और मेहनत अगर स्मार्ट वर्क के साथ की जाए तो आपको लाभ मिलेगा। वाणी में आक्रात्मकता किसी को आहत कर सकती है, आपको अहंकारी बना सकती है, आपकी किसी से झड़प हो सकती है, इसलिए शांत रहें, ज़्यादा कहीं ट्रैवल करने की कोशिश न करें। मैं श्रेष्ठ हूँ या आत्मविश्वास है, लेकिन सिर्फ़ मैं ही श्रेष्ठ हूँ यह अहंकार है। अचानक आर्थिक हानि होने की संभावना है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने अपने फ़ील्ड में सफल होने के लिए आज आपको कुछ स्पेशल और अलग करना पड़ेगा। सर्दी, जुकाम, वायरल इन्फेक्शन आपको परेशान करेगा, ख्याल रखिए। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। उसके बाद माँ दुर्गा जी को सिंदूर चढ़ाकर उन्हें राखी अर्पित करें। भाई को बेसन से निर्मित मिठाई खिलाएँ और हरी डोरी वाली राखी बांधें। और भाई अपनी बहन के नाम से बुध से संबंधित, यानी हरे रंग की वस्तुएँ, चाहे वो कपड़ा हो, चूड़ियाँ हो, लोगों को दान करनी चाहिए जरूरतमंद को। कर्क राशि की बात करते हैं, शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर, वरना लव पार्टनर, और वो भी नहीं है तो दोस्तों के साथ मनभेद और मतभेद भुलाइए। क्या पता कल क्या हो जाए, गिले शिकवे अधूरे रह जाए, उसे कहकर छुट्टी करिए, अगले गलती माफ़ कर दीजिए, अपनी गलती माफ़ी मांग लीजिए। आपका स्वास्थ्य पहले से बेटर है, दान पुण्य पूजा पाठ में आपका मन लगेगा और धन भी व्यय होगा। कोई भी व्यक्ति देकर कभी गरीब नहीं बना, इसलिए आज आपको किसी की मदद ज़रूर करनी चाहिए। वाशी और आयुष्मान योग के बनने से व्यवसाय लोगों को सामान्य से अधिक लाभ मिल सकता है। जैसे ही फुर्सत मिलती है, बिज़नेस पर ध्यान दीजिए। साझेदारी के बिज़नेस में समझ बढ़ेगी। पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ोगे तो आपको इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज़, इच्छा शक्ति और निर्णय लेने में मदद करेंगे। आज करियर को आगे बढ़ाने के लिए नकारात्मक लोग और ऐसे एनवायरनमेंट से पहले ही कन्नी काट लीजिए। वर्क प्लेस पर आपको अपने हिस्से से ज़्यादा काम करना पड़ सकता है। दोस्तों से मदद मिलेगी। रिलेशनशिप ठीक ठाक बनी रहेगी। किसी भी प्रकार के उतार चढ़ाव पर आपको पैनी नज़र रखनी चाहिए। कोई गैर कानूनी काम आपसे कोई करवा सकता है। लोक लुभावन आपको कोई तरीके बताकर आपको ठगने की कोशिश करेंगे, ऐसे लोगों से दूर रहें। आप एक महत्वपूर्ण जो प्रोफेशनल परियोजना के बारे में आज सोच सकते हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, ये आपका दिन है। इसे कैसे गुजारना है, इसे डिज़ाइन आप खुद करिए। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान श्री गणेश जी को बिल्व पत्र अर्पित करने के बाद राखी अर्पित करें। भाई को रबड़ी खिलाएँ और पीली रेशमी रेशम वाली राखी बांधिए। भाई चंद्र से संबंधित चमकीले और सफ़ेद वस्तुओं का दान करें। सिंह राशि, ज्ञात और अज्ञात शत्रुओं से कैसे छुटकारा पाना है, आप इस पर विशेष कोई डिसीज़न लीजिए। ज्ञात शत्रु, क्या हाँ भाई मेरी इससे नहीं बनती है, मुझे दूर रहना है। एक ऐसा शत्रु जो अज्ञात है, आपके आसपास ही घूम रहा है और आपके साथ ही बुरा करने की कोशिश कर रहा है, उससे ज़्यादा सावधान रहिए, उसे पहचानिए। स्पोर्ट्स पर्सन की प्रैक्टिस के दौरान चोट लगना, कोई ऐसी बोलचाल की वजह से आप अपनी आगे की टीम से बेदखल हो सकते हैं, ध्यान रखना पड़ेगा। क्रोध मूर्खता से शुरू होता है और पछता पछतावे पर खत्म होता है। बिज़नेस में संपर्क सूत्र, यानी नए कॉन्टैक्ट बनाइए, पब्लिक रिलेशन को और बेहतर बनाने की कोशिश करिए। जो लोग मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, उनका कोई एम्प्लॉय उन्हें छोड़ के जा सकता है, टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम हो सकती है, मार्केटिंग, सेल्स, परचेज और पैकेजिंग पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। आपकी कोई एक समस्या आपको पुनः परेशान कर सकती है, उसे पहचानना होगा। नौकरी पेशा लोगों को आगे बढ़ने के नए मौके मिल सकते हैं। कोई अच्छी खबर फाइनेंस को लेकर आपको आज मिल सकती है। घर परिवार में अच्छा माहौल रहेगा। युवा वर्ग की दोस्ती प्रेम संबंधों में बदल सकती है। अपने लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ आज बहुत अच्छे ढंग से पेश आए। आज उन्हें खुली छूट दे दीजिए। आपकी सेहत पहले से बेटर है, लेकिन भोजन पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान शिवजी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर चंदन का लेप करें और उसके बाद भगवान शिवजी को राखी अर्पित करें। भाई को रस वाली मिठाई खिलाएँ और पचरंगी डोरे वाली राखी बांधें। भाई सूर्य से संबंधित यानी नारंगी, तेज, लाल रंग की वस्तुओं का दान अपनी बहन के नाम से करें। कन्या राशि, आकस्मिक धन लाभ होना, अचानक से किसी से मेल मुलाकात हो सकती है। सोशल मीडिया पर कोई अच्छा आइडिया आपको अपने पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ में मिल सकता है। स्टूडेंट को कुछ जटिलताओं से जूझना पड़ेगा। आप जिस दिन चुस्त और तंदुरुस्त होते हैं उस दिन एक्स्ट्रा और एडवांस में काम करिए। लेट लतीफी और आलस्य आज आपको बहुत परेशान करने वाला है। जो भी युवा है जो प्रयास कर रहे हैं जॉब के लिए, आज उन्हें अपने माताजी के आशीर्वाद के बाद जॉब के लिए अप्लाई करना चाहिए। कंप्यूटर पर बैठ जाएँ, आपको सुकून और राहत की खबर मिलेगी। अनफा योग का और आयुष्मान योग का साथ मिलने से नौकरी करने वाले लोगों को आज अच्छे लाभ मिलेंगे। कुछ अच्छा गिफ्ट मिल सकता है। कामकाज समय पर पूरे करने के लिए आज आप समय से पहले ही ऑफिस चले जाएँ। ऑफिस में अधिकारियों से मनभेद और मतभेद दूर करिए। कभी भी किसी से कितना भी मतभेद हो जाए, कोशिश यह रखना कि बात होती रहे। रिश्तों के मामले में आपको संभल के रहना होगा। मानसिक और शारीरिक रूप से आप थोड़े परेशान रहेंगे, ख्याल रखिए। बिजनेस में इस समय आर्थिक गतिविधियों को और अधिक बेहतर बनाने के लिए नए प्रयास करने चाहिए। नए इनकम सोर्सेज जनरेट करने के लिए ध्यान दीजिए। रक्षाबंधन पर भगवान श्री हनुमान जी को लाल गुलाब का पुष्प अर्पित करके उन्हें राखी अर्पित करें। भाई को मोतीचूर के लड्डू खिलाएँ और गणेश जी के प्रतीक वाली राखी बांधें। भाई बुध से संबंधित हरे रंग की वस्तुओं का दान करे, वही शुभ रहेगा। आइए प्रिय साथियों, छह राशि के बाद वास्तु सेगमेंट में बात करते हैं कि हम कई बार इस बात पर अनजान रहते हैं कि डस्टबिन जो है ना, या डस्टबिन कहें या वेस्ट बिन कहें, कहीं भी रख देते हैं। किचन में कुछ चीजें ऐसी होती है जिसे मेंटेन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि वास्तु के अनुसार उसका सीधा साधा कनेक्शन आपके खर्चों पर होता है। अगर आपने इसे कंट्रोल कर लिया तो काफी हद तक आपके खर्चे कम होने लगेंगे। ऐसे में आप किचन के डस्टबिन को या वेस्ट बिन को कम से कम दिन में एक या दो बार उसे बाहर फ्री करके आइए, साफ करके आइए और रात में सोने से पहले किचन को अच्छे से साफ को धोएँ और साथ में आपको कोशिश करनी चाहिए कि जो बर्तन है वो रात को ही धोते हैं, डस्टबिन भी रात को ही साफ कर दें। केवल इतना करने से आपके किचन के अंदर एनर्जी लेवल बढ़ जाएगा। और इसमें एक चीज का ख्याल जरूर रखिए कि जो डस्टबिन और वेस्टबिन है उसे साउथ और वेस्ट में रखना ज्यादा सही रहता है, इससे आपके खर्चे कंट्रोल में रहते हैं। तुला राशि, परिवार की सुख सुविधाओं में कहीं कोई कमी ना आ जाए, परिवार में शांति में कहीं खलन पैदा ना हो जाए, आप ध्यान रखिए। बिजनेस में किसी भी तरह की प्लानिंग अमल में लाने से पहले अपने राज को किसी से भी शेयर न करें, वरना आपकी भावना और आपके आइडियाज का दूसरे ही फायदा उठाएंगे। इस समय यात्रा को स्थगित कर दीजिए, मत करिए, क्योंकि इसकी वजह से आपको कोई परेशानी हो सकती है। प्रोफेशनल मोर्चे पर समस्याओं और झगड़ों को सुलझाने के लिए आज एक स्पेशल समय आपको निकालना चाहिए। नौकरी पेशा लोगों के काम से अधिकारी थोड़े नाखुश रहेंगे। ज्यादातर सोचे हुए काम आज आपके पूरे हो सकते हैं अगर आप उसके बारे में किसी से पहले से जिक्र न करें। आप कल्पना करेंगे जैसे कि कुछ बुरा होने वाला, अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता आपको रहेगी। ऐसा होने वाला नहीं है, लेकिन आप खुद नेगेटिविटी आज क्रिएट करेंगे, इससे बचिए। संतान कुछ गलत रास्ते पर जा रही है, उनकी तरफ ध्यान दीजिए। घर में कोऑर्डिनेशन और शांति बनाने के लिए आपको हो सकता है आज कोई त्याग करना पड़े। स्टूडेंट नकारात्मकता पर आज विजय प्राप्त करेंगे और याद रखिए, नकारात्मकता से बचिए, क्योंकि सोच के साथ सकारात्मक परिणाम बहुत कम मिलते हैं। गैस, एसिडिटी, कब्ज और जलन परेशान करेगी। समय पर और सही भोजन करिए। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा करके माखन और मिश्री का भोग लगाएं और उन्हें राखी अर्पित करें। भाई को हलवा या घर में निर्मित मिठाई खिलाएं और रेशमी हल्के पीले डोरे वाली राखी बांधें। भाई शुक्र से संबंधित गुलाबी क्रीम और सफेद रंग की वस्तुओं का दान करें। वृश्चिक राशि, ज्यादातर सोचे हुए काम आज आपके पूरे होने वाले हैं। आज आपको नए और किसी विशेष काम की शुरुआत भी कर लेनी चाहिए। बिजनेस से संबंधित छोटे मोटे उतार चढ़ाव आते रहते हैं, लेकिन किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा। आपकी कामयाबी में वृद्धि होगी और वर्क प्लेस पर आपके कार्य अच्छी तरह से आगे बढ़ेंगे। लेकिन डिसीजन लेते समय आज भावुक ना हो। भावुकता यानी इमोशंस इंसान को दिमाग से सही निर्णय लेने में मदद नहीं करता है, बल्कि भावुकता में अक्सर निर्णय गलत ही साबित होते हैं। वरिष्ठ अधिकारी, मंत्री, बॉस, ऑफिसर, परिवार के बड़े बुजुर्गों का सहयोग और आशीर्वाद मिलेगा। भावनाओं और प्यार का इजहार अपने दोस्त से जरूर कर लीजिए। कुछ बातों की चर्चा करते समय पार्टनर के साथ झिझक मत रखिएगा, दिल खोलकर बात करिए, खोलकर बात करिए, मजा आएगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज आसानी से नहीं, लेकिन स्पेशल मेहनत करके सकारात्मक परिणाम आपको मिल सकते हैं, वरना लेट लतीफी, आलस्य, गॉसिपिंग में ही आज का दिन वेस्ट हो जाएगा। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान शनिदेव के सामने तेल का दीपक जलाकर उसके बाद पीपल के पेड़ को जल चढ़ाकर दीपक जलाएँ वहीं पर और पीपल को राखी बांधें। भाई को गुड़ से बनी मिठाई खिलाएँ और गुलाबी डोरे वाली राखी बांधें। भाई मंगल से संबंधित यानी लाल और केसरी रंग की वस्तुएँ अपनी बहन के नाम से दान करें, पुण्य लाभ मिलेगा। धनुराशि, अपने नैतिक मूल्य, ज़िम्मेदारी और कर्तव्यों को निभाकर आज आपको बहुत अच्छा फील होगा, आशीर्वाद मिलेगा। पारिवारिक जीवन शांतिपूर्वक रहे, इसके लिए शांत रहें। अपने लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर को, परिवार वालों को खुली छूट दे दीजिए आज आपका दिन है, पूरा एंजॉय करिए। वाशी और आयुष्मान योग के बनने से बिज़नेस में पैसों की आवक थोड़ी रहेगी। रुके हुए काम पैसों की वजह से जो अटके हुए थे, वो पूरे हो जाएँगे। आपके द्वारा आज इन्वेस्टमेंट करने के लिए पैसे अलग रखे जा सकते हैं। इस इन्वेस्टमेंट से आप खुद को आर्थिक रूप से स्थिर बनाने की कोशिश करेंगे। ऑफ़िस की एक्टिविटीज़ के प्रति आप थोड़े अट्रैक्ट होंगे। आपको कुछ नई जिम्मेदारियाँ भी मिल सकती हैं। बाधाएँ और मुश्किलें अब कम हो सकती हैं। ज़्यादा सोचोगे तो डिसीज़न नहीं ले पाओगे। जो सोचा है, डिसीज़न लीजिए और भगवान पर छोड़ दीजिए। बस ध्यान केंद्रित करिए। यह सोचने के बजाय कि आप क्या खो रहे हैं, यह सोचने का प्रयास करें कि आपके पास ऐसा क्या है जो बाकी लोग उसे खो चुके हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, यह एक पॉजिटिव दिन है। इसे ऐसे जाया मत होने देना। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर शिवलिंग का जल से अभिषेक करने के बाद इत्र यानी परफ्यूम और राखी अर्पित करें। भाई को रसगुल्ले खिलाएँ और पीली सफ़ेद डोरी से बनी हुई राखी बांधे और भाई अपने बहन के लिए बृहस्पति से संबंधित यानी पीली वस्तुओं का गरीब जरूरतमंद लोगों को डोनेशन दे, दान करे। मकर राशि। आज आपका बौद्धिक विकास होगा आईक्यू और ईक्यू लेवल बेटर होगा। युवाओं को जॉब की प्लेसमेंट संबंधित शुभ सूचना मिल जाएगी। परिवार के सुख शांति आज ज़रूर बनी रहेगी। परंतु संतान की गतिविधियाँ और संतान की नज़र संतान पर नज़र रखना ज़रूरी है, क्योंकि संतान हो सकता है किसी गलत रास्ते पर हो, कोई मुसीबत में हो। व्यवसायिक एक्टिविटीज़ में आज निवेश करने के लिए समय अनुकूल है। भविष्य में फ़ायदेमंद साबित होगा आज का इन्वेस्टमेंट। पार्टनरशिप से संबंधित व्यवसाय में अभी परिस्थितियाँ पहले से बेहतर होंगी। आर्थिक स्थिति में भी सुधार होने की संभावना है। किसी जटिल समस्या के समाधान में पिता और बड़े बुज़ुर्गों की सीख आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। नसीब वाले हैं जिनके सर पर पिता का हाथ होता है। जिद भी पूरी होती है अगर पिता का साथ होता है। भाग्य पक्ष होने से स्टूडेंट के जीवन में कोई बड़ी समस्या खड़ी नहीं होगी। असंतुलित खान पान की वजह से आज शरीर खराब हो सकता है, ध्यान दीजिए। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा करने से पहले हल्दी या केसर का तिलक लगाएँ और राखी अर्पित करें। भाई को बालूशाही खिलाएँ और मिले जुले धागे वाली राखी बांधें और भाई अपनी बहन के नाम से शनि से संबंधित काले, नीले, जामुनी रंग की वस्तुएँ गरीब और जरूरतमंद लोगों को बांटिए। कुंभ राशि। कानूनी दावपेच थोड़े आप भी सीख लीजिए ताकि कोई आपको फंसा ना सके।
बिज़नेस को ध्यान में रखते हुए मार्केट में बिना मतलब के किसी से न उलझें तथा अपने स्वभाव में सौम्यता और ठहराव लाएँ। सेल्स, परचेज, मार्केटिंग के गुण अपनाएँ। ऐसे लोगों को हायर करें जो आपको काम लाकर दे सके। आपके नजदीकी लोग ही आपके लिए बाधा खड़ी कर रहे हैं, ध्यान दीजिए। दिन भर तनाव में रहने से बढ़िया है कि परिवार के साथ रहिए। आर्थिक स्थिति में थोड़ा आज उतार चढ़ाव आ सकता है। वर्क प्लेस पर कामकाज में आपकी लेट लतीफी आलस्य छुट्टी की वजह से आपको कुछ असुरक्षा महसूस होगी। सरकारी और प्रशासनिक अधिकारियों के लिए आज का दिन ठीक नहीं है। शारीरिक और मानसिक रूप से तनाव रहेगा और इमोशनली आपको लगेगा आपके साथ कोई अत्याचार हो रहा है। जीवन साथी की दिल की कंपनी आप ज़रूर महसूस करेंगे और हो सकता है कि आज आप शांति से बैठ जाएँ, परिवार वालों पर समर्पित कर दें आज का दिन। आपके सारे करीबी आपके दिल से आपके साथ नहीं है, वो सिर्फ़ आपके साथ दिमाग से है। सोच विचार कर भरोसा करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज का दिन आलस्य और सुस्ती से खराब होने वाला है, इससे आपको बचना चाहिए। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर भगवान श्री हनुमान जी को लाल गुलाब का पुष्प अर्पित करके उन्हें राखी बांधें, भाई को कलाकंद खिलाएँ और पीले रंग से सजी धजी राखी बांधिए। भाई शनि से संबंधित नीले, आसमानी और स्लेटी रंग की वस्तुएँ बहन के नाम से दान करें। मीन राशि, छोटे हो या बड़े हो, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन हो, बॉन्डिंग मज़बूत करिए। परिवार में आ रही कुछ परेशानियाँ समाप्त होने वाली है। साथ ही सोचे हुए ज्यादातर काम सुबह सात से आठ या शाम को पाँच से छह के बीच में पूरे हो सकते हैं। और कुछ नया अप्लाई करना है, नया कुछ इनोवेटिव क्रिएटिव आइडियाज़ को आपको जनरेट करना है या कुछ भी करना है, वो शुभ कार्य शुभ समय में किया जा सकता है। बिज़नेस में कड़ी मेहनत और स्मार्ट वर्क आज आपको सफलता दिलाएगा। परीक्षा में आप सफल होंगे। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आज आपको विशेष प्रयास करने पड़ेंगे। विदेश पढ़ने, जॉब करने या घूमने जाना चाहते हैं तो आज आपकी निराशा दूर हो सकती है, अप्लाई कर सकते हैं। धन लाभ मिलने की संभावना है। नौकरी पेशा लोगों को फ़ायदा मिलेगा और आपके कामकाज से अधिकारी आज खुश होंगे। नई ज़िम्मेदारी और नए चैलेंजेस आपको मिलेंगे। सेहत के मामले में आज आप अनलकी हैं। सर्दी जुकाम आपको परेशान करेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स फालतू और बेकार के एक्टिविटीज़ में अपना समय बर्बाद करने वाले इससे बचिए। आप के पास वक्त सीमित है, इसलिए किसी और की ज़िंदगी जीने में या किसी और पर ध्यान देने में खराब न करें। पेट से संबंधित गलत समय पर भोजन की वजह से होगा, उस पर ध्यान दीजिए। रक्षाबंधन पर शिवलिंग का अभिषेक दही और जल से करें, उसके बाद राखी अर्पित करें। भाई को मिल्क केक खिलाएँ और पीले या नीले रंग की राखी बांधें। भाई गुरु से संबंधित यानी पीली और समुद्री रंग की राखी, माफ करेगा, पीली और समुद्री रंग की वस्तुएँ बहन के नाम से डोनेट करें।
मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में बात करते हैं आज के एस्ट्रो ज्ञान की। अगर आपकी राशि कन्या, वृश्चिक, धनु, मकर, मीन है तो आपके लिए शुभ दिन है। मेष, वृषभ, कर्क, सिंह राशि वाले लोगों के लिए सामान्य है, परंतु मिथुन, तुला, कुंभ राशि वाले लोगों को थोड़ा संभल के रहना चाहिए। फिर भी आज आप लोग सुबह स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होने के बाद पीले आसन पर बैठकर तीन मिनट तक ओम ब्रीम बृहस्पति नमः मंत्र का जाप करें, पुण्य और लाभ मिलेगा। आज का दिन श्रेष्ठ होगा, राशि पर आए हुए संकट के बादल चढ़ जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप उसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो नीचे डेट दी गई है। पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ के बारे में बात करना चाहते हैं तो आप उसे टेलीफोनिक या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जोड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।